नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं भंडारे वाली चना मसाला बिना लहसुन प्याज के, जिसे बनाना बेहद ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए धनिया, जीरा गोलकी, हल्दी, अदरक, लाल मिर्च और पीली सरसों। अब इसके बाद हम लेंगे तेज़पत्ता, हरी मिर्च, जीरा, पाँचफोरन, कड़ी पत्ता, टमाटर। इसके बाद हम लेंगे चना, जिसे हम चार से पाँच घंटे तक भिगो दिया था। अब इसे हम बॉईल करेंगे। ये देखिए हमने डाल दिया बॉईल करने के लिए। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी, इसके बाद हम डालेंगे तेज़पत्ता, इसके बाद हम डालेंगे खाने वाली सोडा। अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इसके बाद हम डालेंगे एक आलू कट करके। और इसमें डालेंगे हम पानी। ये देखिए हमने पानी डाल दिया है बॉईल करने के लिए। अब इसे आधे घंटे तक हम बॉईल करेंगे। ये देखिए हमने ढक दिया है आधे घंटे के लिए। ये देखिए हमारा चना जो है बहुत ही सॉफ्ट गला है और उबल चुका है। आलू भी हमारा बॉईल हो चुका है। अब इसे हम अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा चना बॉईल हो चुका है। अब हम निकाल लेंगे और कढ़ाई को गरम करेंगे। ये देखिए हमारा कढ़ाई जो है गरम हो चुका है। इसमें हम तीन से चार चम्मच बड़ी चम्मच सरसों को तेल डाला है। ये देखिए हमने तेल डाल दिया है गरम होने के लिए। तेल जो हमारा अच्छे से गरम हो चुका है। इसमें हमने दो लाल मिर्च डाले हैं। अब इसमें हम जीरा डालेंगे। इसके बाद हम पाँच फोरन डालेंगे। ये देखिए हमने डाल दिया है। देखिए इस तरह से हमें डाल लेना है सारी चीज़ों को। ये देखिए हमने तेज़पत्ता भी डाल दिया है। और इसे हम दो से तीन मिनट तक लाल करेंगे, जिससे हमारा फ़ोरन जो है गोल्डन ब्राउन हो जाए, उससे टेस्ट जो है हमारा बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए जीरा और पाँच फोरन अच्छे से लाल हो रहा है। ये देखिए इस तरह से हमें पका लेना है अच्छे से। मिर्च जो हमारा अच्छा से कलर आ जाए। देखिए इस तरह से हमें हिलाते रहना है। अब डालेंगे हम कड़ी पत्ता और देखिए इस तरह से हमें डाल लेना है। अब डालेंगे हम इसमें हम डालना है हरी मिर्च। अब हम इसे भी थोड़ी सी मिला लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमने हरी मिर्च डाल दिया है और दो से तीन मिनट तक इसे भी हम पकाएंगे। मिर्च में जो हमने चीरा लगा दिया है, जिससे मिर्च जो है हमारा अच्छा से तेल में गल जाए। ये देखिए हमने मसाला जो लिया था वो भी हमने डाल दिया है पीस कर। ये देखिए इस तरह से हमें चार से पाँच मिनट तक मसाले को भी पकाना है अच्छे से, जिससे मसाला जो है हमारा कच्चा ना रहे। ये देखिए मसाले से हमारा कलर निकल रहा है, तेल भी। और बॉईल करके जो हमने आलू रखा था वो भी हमने डाल दिया है। और इसमें एक चम्मच काला नमक स्वाद अनुसार हमने डाल दिया है और काश्मीरी मिर्च भी हमने डाल दिया है।
देखिए, और कटा हुआ टमाटर जो भी है वो भी हमने डाल दिया है। इससे हमारा काला नमक जो हमने डाला था, इससे हमारा टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा। और भंडारे वाली सब्ज़ी में काला नमक डालना ही चाहिए, चाहे तो आप सेला नमक भी डाल सकते हैं। देखिए, इस तरह से हमें अच्छे से पका लेना है मसाले को, जिससे हमारा मसाला जो है कच्चा ना रहे। और आलू को हम इस तरह मसल लेंगे, जिससे हमारा ग्रेवी जो है चना मसाले की वो बहुत ही अच्छा बनेगा। ये देखिए, बहुत ही आसान है बनाना। देखिए, इस तरह से हमें अच्छे से हमने चना जो बॉईल करके रखा था वो भी अब हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, हमने चना बॉईल करके रख लिया था। अब इसे हम देखिए इसमें अब हम डाल देंगे। ये देखिए, चना जो है हमारा बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बॉईल हुआ है। खाने वाली सोडा डालने से चना जो है हमारा बहुत ही अच्छा बॉईल हो जाएगा। अगर आपके पास कुकर है तो आप खाने वाली सोडा ना डालें, बस ऐसे ही बॉईल करें दो से तीन सीटी। इससे हमारा चना जो है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बॉईल हो जाएगा। ये देखिए, हमने इस तरह से कढ़ाई में बॉईल किया था। देखिए, हमारा चना मसाला जो है कितना अच्छा दिख रहा है और बहुत ही अच्छा कलर आया है। इसमें हमने नारियल कट करके रखा था, वो भी डाल दिया है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। अब इसमें हमने थोड़ी सी हींग डाल दिया है। जो हींग डालने से बहुत ही चना मसाला में अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, इस तरह से हमें थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेना है अच्छे से। ये देखिए, हमने दो कप पानी डाल दिया है। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि चना जो है हमारा बॉईल हुआ था, इसलिए हम पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये देखिए, देखिए इस तरह से हमें अच्छे से चला लेना है अच्छे से। देखिए इस तरह से कितना अच्छा कलर आया है हमारा सब्जी में। इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से ढक देंगे पकने के लिए। ये देखिए, हमने ढक दिया है। ये देखिए, हमारा चना जो है अब पक गया है। इसे हम एक बार खोल कर देखेंगे। ये देखिए, चना जो है हमारा बहुत ही अच्छा कलर आया है और बन के रेडी हो चुका है। ये देखिए, अब हमने चना मसाला डाल दिया है इसमें, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये देखिए, हमने हरी धनिया पत्ता डाल दिया है। देखिए, चना मसाला जो है हमारा बहुत ही अच्छा कलर आया है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही सॉफ्ट पक गया है। कितना अच्छा बना है हमारा चना मसाला। भंडारे वाली सब्ज़ी बनाना बहुत ही आसान है। देखिए हमारा चना मसाला जो है भंडारे वाली बन कर रेडी हो चुका है। देखिए इस तरह से हमें बना लेना है। बनाना बहुत ही आसान है। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना और सब में शेयर करना ना भूलें।